TRS पार्टी के विधायक G1 रेड़ी ने कहा कि भारतिय जंता पार्टी को केंदर निधियों पर मंत्री KTR ने सपस्ट सवाल फेका है उन्होंने कहा कि बेटियां के सवाल सही जवाब दिये बिना भारतिय जंता पार्टी के सांसत मनमाने ढंग से बाते कर रहे है G1 रेड़ी ने कहा कि संजे तथा अर्विन, हेरलेस, हेडलेस सांसतों के रूप में बदल गए है भारतिय जंता पार्टी के सांसत छिछोरे तथा चिलर बात करने वाले नेता हो गए है इतना ही नहीं भारतिय जंता पार्टी के सांसत केड़ी नमबर वन भी हो गए है तो वही रेवन्त रेड़ी जेल को जाकर बेडी नंबर वन बन गए है जीवन रेड़ी ने कहा कि केटी यार सिहां जैसे आदमी है और अर्वीन तथा रेवन्त रेड़ी गाउं के कुत्तों की तरह भोक रहे है उन्होंने यहा भी बताया कि धर्मपूरी अर्वीन्त नहीं वहा दंगल बाजी अर्वीन्त डकेत है वाई कुंट धामाला गिचिन्हों मुँ विच्चिनकाद गवर्नर पालान वुणना राष्टाहम लोकुड इवन्नीट कि डभ्बूल ऊस्था हूँ नए वीजएपी पाल्यत राष्टाहल कुड इवन्नीट कि डभ्बूल ऊस्था हूँ नए आवि घागा इए राष्टाम लोग इए राष्ट प्रद लेलोग उच्चे देलोग तेप्पीच देलोग वरी कुरिंच माट्टाड़ मांटे वरी कोनुगोल विशयवलो उपकर वोज कोड केंदर मंद्री नीं गलवाले रहेलू टूरिस्ट मिनिस्टर कानी उपकर सीथ्रे एमपील चिल्लेरा चीचवरा चीप क्वालिटी एमपीलो यफ्पुड कोड केंदर वरी करनौत विबन्र कार स Sherlock enhance तेलंगाना राज्जी के स्वस्त निदेशक स्रीनिवास राओ ने बताया कि राज्जी की जनता वर्तमान गर्मियों के मौसम में लू से बचकर रहना चाहिए स्रीनिवास राओ ने कहा कि लोग इन गर्मियों के मौसम में जितना अधिक हो सके उतना पानी का सेवन करे कंठ सूक रहा है कहकर अचानक पानी नहीं पीना चाहिए उन्होंने कहा कि जब प्यास लगती है तब थोड़ी देर बैट कर सांस थमने के बाद क्रम बद तरीके से पानी पीना चाहिए स्वस्त निदेशक ने बताया कि आने वाले दिनों में और भी धूप एवं गर्मी बढ़ेगी इस कारण सरकार द्वारा ORS की सप्लाई की जा रही है जनता को लू से बचकर रहने की अत्यांत अवशकता है ऑटली को आप एक पानी पर चाहरत रहां थास सर्कार धिशक ने भी आपने है टी अवशकता है प्रश्चाचार नीरोधक बियोरे के अधिकारियों प्रश्चाचार नीरोधक बियोरो के अधिकारियों ने आएसे अधिक संपत्ती के मामले में शिकायत पर तलाशी के लिए छापा मारा एसे भी की जांच के समय नरसी मलू अपने घर में या कार्याले में उपलब्द नहीं था पता चला है कि वा शिर्डी साई बाबा के दर्शनार्थ गया है अधिकारियों ने नरसी मलू के कार्याले में कई दस्तावेजों थता संपत्ती संबंधी दस्तावेच आधी की पहचान की है नरसी मलू के भाईयों से संबंधी जानकारियों को एसी भी के अधिकारियों ने पूरा विवरण नहीं दिया है हैदरबाद में आज संपन होने वाली गोदावरी नदी प्रभंदन बोट की तेरवी बैठक स्थगित हो गई बोट के चेर्मेन MPCA की अध्यक्षता में आयोजित होने वाली इस बैठक के स्थगित होने से अधिकारी वापस लोट आए इस बैठक के लिए तेलंगाना ENC मुरली धर CMO कार्यले के OSD श्रीधर देश पांडे इंजिनियर आदी उपस्तित होए लेकिन आंद्रप्रदेश से संभंधी एक भी अधिकारी इस बैठक में उपस्तित नहीं होए आंद्रप्रदेश के अधिकारियों की अनुपस्तिती से तेलंगाना सीचाई जल विभाग के विशेश मुख्य सचीव रजत कुमार भी इस बैठक में उपस्तित नहीं होए आंदर प्रदेश सरकार के अधिकारियों ने अनुपस्तिती को लेकर इस बैठक को स्थगित कर दिया गया ग्यात्यव है कि आंदर प्रदेश के सदेस्यों की अनुपस्तिती से मार्च 11 को बुलाई गई बैठक भी स्थगित हो गई थी गोदावरी बोट की बैठक स्तगित होने या दूसरी बार है बोट के चेर्मेन MP सिहा ने बताया कि अगली बैठक की तिथियां आधी बाद में घोशित की जाएगी राष्टिय हरित ट्रिबुनल की विशेश बैंच ने बताया कि जल संसाधनों के समरक्षन हेतु विशेश कमेटी द्वारा नियुक्त निश्चित प्रशाशन को अपनाया जा रहा है ट्रिबुनल में दर्ज हुए कई मामले से संबंदी वीडियो, कॉन्फिरेंस दारा, पूछताच एवन जांच के बाद फैसला घोशित किया गया राजि में मंजीरा, गजीपली, इसानापूर, गंडी, गुडेम, नक्का बाकू, आदी तलाबों के जल संसाधनों की रक्षा के लिए ततकाल युद्ध स्तर पर कारवाई करने की अवशक्ता है इसके लिए एक कमेटी गठित कर उसकी परियवेक्षन की देखरेक ट्यूबनल करेगा परियावरन विभाग के सचीव के नेत्यत्व में एक कमेटी गठित करने की भी अधिकारियों ने जानकारी दी सरकार के मुख्य सचीव तीन महेने में एक बार कमेटी की कारिशाला का परियवेक्षन करेंगे मुख्य रूप से प्रदूशन नियंतरन मंडली पतांचेरु बोलारम शेत्रों मेस्थित 224 उध्योगों को स्थानिय नियमों का पालन करना होगा यहां बात ट्रिबुनल ने बताई हैदरबाद रसुलपुरा जंशन के पास नाले को चोड़ा करने के कामों के चलते बेगम पेट यातायाद पुलिस थाना परिधी में यातायाद प्रतीबन अब भी जारी है नाला निर्मान के कारियों के चलते यहां गत 45 दिनों से पुलिस द्वारा प्रतीबन लागू किये गए सिकिंद्रबाद की और से रसुलपुरा की और आने वाले वाहनों को यात्री निवास हनुमान मंदिर के बाई और से छोड़ा गया है राम गोपल पेट पुलिस छेशन के करीब राइटर लेकर बीजी रोड से रसुलपुरा जंक्षन को जाने की योजना तयार की गई है लारियां बसों जैसे बड़े वाहनों के लिए प्रवेश बंद कर दिया गया है पीकर हावर में भारी यातायात जाम लग रहा है आज पैटनी से यातरी निवास तक ट्राफिक विवस्ता ठप हो गई जिससे वाहन चालकों को काफी कठिनाईयों का सामना करना पड़ा पुलिस भी काफी मशक्कत करके यातायात को बहाल किया राज्ज में चिकित्सा एवं उपचार सुविधाओं को बहतर बना रहे राज्ज के मुख्य मंत्री के चंदरशेखर राव अब गरीबों को भी कार्परेट स्तर की उपचार सुविधाओं मुफ्त उफलब्द कराने के लिए तयारी कर रहे है इसके अंतरगत नगर के चारो और स्पेशालिटी अस्पताल निर्मित कराने के लिए तयार हुए तलंगाना इंस्टिटूट अफ मेडिकल साइंस के तत्ववधान में यहां तीन सूपर स्पेशलिस्ट होस्पिटल स्थापित होंगे इसके अतरिक राजसरकार ने एलबी नगर अस्पताल के लिए 9 करोड रुपे तता सनत नगर के लिए 882 करोड रुपे तता अलवाल अस्पताल के लिए 897 करोड रुपेओं की मंजूरी देते हुए शाशन देश नंबर 41 जारी किया है भवनों के निर्मान के लिए निविदाएं आमंत्रित करने हेतू R&B विभाग को आदेश जारी किये गए है इन तीन अस्पतालों को स्वायायत का दरजा रहेगा इस बात का खुलासा आदेशों में किया गया है हैदरबाद नगर में चारों और सूपर स्पेशलिस्ट अस्पताल उपलब्द हो जाए तो गांधी उस्मानिया तता नीम्स अस्पतालों पर दबाव कम हो जाएगा उस्मानिया विश्व विध्याले करमचारी संग के चुनाओ की सरगर्मी आरंब हो गई है उस्मानिया विश्व विध्याले NGO स्टाफ एसोसियेशन टेक्निकल स्टाफ एसोसियेशन एम्पलोईस यूनियन के चुनाओ हे तो कई लोगों ने अपने नामंकन पत्र दाखिल किये OU Employees Union के अध्यक्ष तता सचीव पत हे तो शिवशंकर तथा अकबर बेग ने नामंकन पत्र दाखिल किये इसी प्रकार NGO स्टाफ एसोसियेशन के अध्यक्ष तता सचीव के पत हे तो ग्यानेश्वर तता दीपक ने नामंकन पत्र भरे और एक पैनल की और से खादर खान तथा रवी ने नामंकन पत्र समर्पित किया करमचारियों की समस्या का परिश्कार करना इस लक्ष को लेकर उन पैनलों ने अपने प्रत्याशियों को जीत दिलाने का मतदाताओं से आगरा किया जर्गेंदी गता मुड़ु समस्या आले कृतां मुड़ा अजयक्ष्विल्गा जेश्टां मरोकसारी लिपोटी पड़ता हुनने को संदर्भां गता मुड़ु समस्या नेका उट्योगा समस्याल फेरिक पोइन अटने विश्याम जिरोजुन ने विज्योगी लगानी जर्गेंदी विज्योगी लिएक अधिकारुन ने उपकी ची मिंदी ची तबकोंड़ा प्रस्थी समस्याल उड़ा में परिश्करी ने चुटां राजी के खंबम में भारतिय जनता पार्टी के कार्य करता साई गनेश की आत्महत्या का मामला तूल पकड़ता जा रहा है यहां कमल की पार्टी और गुलाब पार्टी के बीच बड़ी फाइट चल रही है ऐसा हो तो सारी गनेश की आत्महत्या पर CBI द्वारा जांच करवाने की मांग करते हुए तलंगाना उच्छी न्याले में एक याची का दायर की गई इस मामले में भारतिय जन्ता पाटी के नेताओं का आरोप है कि राज्छी के मंत्री पुवारा अजे कुमार ने प्रताडना से तंग आकर साई गनेश ने आत्महत्या की है वही बीजेपी के नेताओं ने इस बात को लेकर CBI द्वारा जांच की मांग की है भारतिय जन्ता पाटी के नेताओं का कहना है कि राज्जी से संबंत जांच संस्था द्वारा साई गनेश आत्महत्या के मामले की जांच कराने पर पीडित के परिवार को मिलने की कोई संभावना नहीं है यदि CBI द्वारा जांच कराई गई तो जो भी वास्तविक्ता है वहां बहार स्पस्ट रूप से निकल कर आएगी आत्महत्या कर लिये साई गनेश के परिजनों ने भी आरोप लगाया कि मंत्री के प्रताडना से तंग आकर ही साई गनेश ने आत्महत्या की जिससे उसकी मौत हुई उन्होंने भी CBI जांच कराने की मांग करते हुए केंद्री गुरुह विभाग के सचिव को पत्र लिख कर आगरा किया World Health Day समहारों देश भर में भव्य रूप से मनाया गया कई स्थानों पर विध्यार्तियों ने परियावरन की रक्षा करने हेतू हातों से प्ले काट लेकर रैलियां आयोजित कर उसमें शामिल हुए उत्तर प्रदेश के मुरादा बाद में विध्यार्तियों ने विट्षों को रक्षा बंधन की राखियां बांद कर विट्षों का समरक्षन करने पर वहा परियावरन की रक्षा करने जैसा होगा कहते हुए रैलियां आयोजित किये जादा ग्लोबल वार्मिंग बढ़ गई है इसको कम करने के लिए हम सब को पेट पॉथे बहुत जादा प्लांट करने चाहिए और से पॉल्यूशन भी कम होगा इसी को लेकर हम सब पॉस्टर बनाया है जिससे हम पॉबलिक को मैसेज दे सकें कि हमें जादा से जादा पेट पॉथे उगाने चाहिए जिससे हमारा परेवर्ण को बिलकुल भी नुक्सान नहां पहुंचे हमें कम से कम पेट पॉथे काटने चाहिए और आप लोग देख सकते हैं कि लोग इतने अर्थम से बदला लेती हैं आपर आखी इसलिए बाढ़ दिये क्योंकि हम अपनी तरफ से पूरा प्रियास करें हम ट्रीस को सेव कर सकें देश में कोरोना मामलों की संख्या बढ़ती जा रही है कल की तुल्ला में नए मामलों तथा सक्रिया मामलों की संख्या बढ़ गई है 2000 से 451 तक यहां आकड़ा पहुँचा है कोरोना वाइरस के कारण नए ढंक से 54 लोगों की मौत हो गई है वहीं कोरोना से 1581 लोग स्वस्त हो गए है इस समय देश में सक्रिया मामलों की संख्या बढ़ कर 14 से 241 पर पहुँच गई है इसके साथ ही दैनिक पॉजिटिविटी दर 0.5 प्रतिशत हो गई है अब तक देश में 187 करोड से अधिक टीकों की खुराग दी गई है केंद्रिय स्वस्त विभाग ने बताया कि वहीं दूसरी और विश्वभर में कोरोना के मामले आंशिक रूप से घटे है एक दिन की अवधी में 8,10,000 से अधिक नए मामले प्रकाश में आए है कोविट के प्रबाव से 32,89 लोगों की मौत हुई है दक्षिन कोरिया, जर्मनी, अस्ट्रेलिया, इटली, फ्रांस देशों में कोरोना के अधिक मामले है राजी के स्वास्त निदेशक ने बताया कि राजी की जनता को अभी कोरोना के नियमों का पालन करते हुए अनिवारी रूप से मास पहनना चाहिए उन्होंने बताया कि इसके लिए सरकार ने मास ना लगाने वालों के लिए हजार रुपे के जुर्माने का प्रावधान तयार रखा है कॉंग्रेस पार्टी के राष्टिय नेता राहूल गांधी आगामी 6 माई को शम्शाबद हवाई अड़े से सीधे हेलिकाफटर से सवार होकर वरंगल के लिए रवाना होंगे राहूल गांधी हेलिकाफटर द्वारा सीधे काक्तिय विश्व विद्याले पहुंचेंगे यहां ऐसा हो तो उन्होंने अपने वरंगल दौरे में छोटा सा संशोधन किया है आगामी 6 माई को राहूल गांधी मध्यान 2 बजे शम्शाबाद हवाई अड़े से हेलिकापटर के द्वारा वरंगल पहुंचेंगे इस मोके पर राहूल गांधी काक्तिय विश्व विद्याले से आर्ट्स कालेज मैदान तक एक विशाल रैली के रूप में ओपन टॉप वैन में सवार होकर नगर का दौरा करेंगे इस दौरे के लिए व्यापक सुरक्षा इंतिजाम किये गए है वरंगल में रैली के पश्चात राहूल गांधी सायच 6 बजे विशाल आम सभा को संबोधित करेंगे कॉंग्रेस पार्टी के नेताओं ने यहां जानकारी दी है